नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ प्लेन वेलवेट के कपड़े से बहुत ही सुंदर सा Shoppingbag. इस बैग को बनाने में आधा मीटर यानी कि हाफ मीटर कपड़ा लगा है। मैंने इस बैग को वेलवेट के कपड़े से बनाया है। आप इसे किसी भी फैब्रिक, किसी भी कपड़ा से बना सकते हैं। इस बैग को थोड़ा सा फैंसी लुक देने के लिए देखिए ऊपर ये मैंने मोती का काम किया है पॉकेट पे, और जो इसकी क्विल्टिंग है वो मैंने रेड कलर के धागे से की है। बैग के अंदर देखिए काफ़ी जगह है और एक छोटा सा पॉकेट बैग में अंदर की तरफ है। इसके अलावा एक पॉकेट बैग में सामने है। सिंपल से कपड़े से बहुत ही स्टाइलिश फैंसी बैग बन के तैयार हुआ है। आप इस बैग को ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो आइए अब शुरू करते हैं बनाना अपना ये प्यारा सा सुंदर सा Shoppingbag. मेरे पास ये प्लेन वेलवेट का कपड़ा है। ये कपड़ा लगभग आधा मीटर यानी कि हाफ मीटर है। प्लेन कपड़ा लेने से ये फ़ायदा होता है कि हम अपना मनपसंद डिज़ाइन इसके ऊपर बना सकते हैं। अब इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। इसकी जो लंबाई है वो है thirty five inch, thirty five inch लंबा है ये, और इसकी जो चौड़ाई है वो है नाइनटीन इंच। तो ये नाइनटीन बाई थर्टी फाइव का इस तरह का एक पीस हमें लेना है। तो ये प्लेन कपड़ा है इसलिए इसके ऊपर मैं इस तरह से लाइन खींच लूँगी ताकि जो क्विल्टिंग करते समय, सिलाई करते समय इसके ऊपर जो लाइन है वो बिल्कुल सीधी रहे। क्विल्टिंग के लिए आप अपने हिसाब से ये जो बॉक्स है इसको छोटा या बड़ा बना सकते हैं। तो मैं इस तरह से स्केल से पूरा ये स्क्वायर में ये लाइन ड्रॉ कर लूँगी ताकि सिलते समय लाइन एकदम सीधी रहे। तो अब ये देखिए ये स्क्वायर शेप में मैंने ये मार्क कर लिया है। अब हमें इसको क्विल्ट करना है। तो क्विल्टिंग के लिए हमें लेना है अस्तर। अस्तर के लिए आप नया पुराना कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। तो ये मैं पुरानी बेडशीट यूज़ कर रही हूँ। इसके अलावा हाफ इंच मोटा फोम, अगर आपके पास फोम नहीं है तो आप बकरम का यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए अस्तर, अस्तर के ऊपर इस तरह से फोम रखना है, फिर उसके ऊपर ये जो मेन फैब्रिक है इसको रखना है। अब इन तीनों को मिला के हमें सिलना है। तो जैसे कि मैंने ये लाइन खींचा है उसी के ऊपर फटाफट हम सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए लाइन खींचने की वजह से जो क्विल्टिंग है उसमें काफ़ी फिनिशिंग रहेगी। और ये येलो कपड़ा है तो काफ़ी खाली खाली से लग रहा था, इसलिए इसके ऊपर मैं ये रेड कलर से क्विल्टिंग कर रही हूँ। तो ये जो धागा यूज़ कर रही हूँ मैं वो रेड कलर का है। इसी तरह से पूरा क्विल्ट कर लेना। तो ये देखिए ये क्विल्टिंग मैंने कर ली है और देखिए पीले रंग के कपड़े पे लाल रंग का धागा बिल्कुल खिल के दिख रहा है, उभर के आ रहा है। ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब देखिए क्विल्टिंग के बाद इसका मेज़रमेंट देख लेते हैं। तो इसकी अब लंबाई थर्टी थ्री इंच हो गई है और इसकी जो चौड़ाई है वो सेवनटीन इंच हो गई है। तो दो इंच क्विल्टिंग के बाद घट गया है। अब पॉकेट हम लेंगे तो देखिए पॉकेट पे मैंने इस तरह से तिरछा ये क्विल्ट किया है। इस तरह से क्विल्टिंग कर ले पॉकेट के ऊपर। अब पॉकेट का मेज़रमेंट देख लेते हैं। इसकी जो लंबाई है वो है साढ़े नौ यानी कि नाइन एंड हाफ इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है सिक्स इंच यानी कि छः इंच। अब ये पॉकेट पे हम जिप लगाएंगे पहले। अब ये पॉकेट है, इसको सीधा रखेंगे, इसके ऊपर जो जिप है उसको इस तरह से उल्टा रखते हुए हमें सिल लेना है।
अब जिप को ऊपर की तरफ करेंगे इस तरह से और इस पर हम प्रेस स्टिच करेंगे। तो इस तरह से ये जिप इसमें लग गया है। अब इस तरह का ये देखिए ब्लू कलर का मोती मेरे पास है, इसको मैं पॉकेट के ऊपर लगाऊंगी। तो देखिए बिल्कुल बीच में जो ये क्विल्टिंग है उसके बीच में इस तरह से सुई को निकालते हुए फिर ये मोती में इस तरह से डालते हुए कम से कम हम तीन चार बार धागे से सिल लेंगे ताकि ये मजबूत रहे, खुले ना। और हो सके तो धागा या तो तीन चार परत करके सिलें या फिर मोटा वाला धागा यूज़ करें। इस तरह से हम ये पूरे पॉकेट में मोती लगा लेंगे। अच्छे से मजबूती से लगा लेना है ताकि ये टूटे ना। अब इसको पीछे अच्छे से बांध लेंगे। तो इसी तरह से पूरे पॉकेट में मोती लगा लें। तो ये देखिए पूरा ये मोती लग गया है। अब दिखने में ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। अब इसे हमें बैग के ऊपर लगाना है तो बैग है ना उसको लेंगे और बीच में देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए सेंटर में मार्क करेंगे। तो ये सेंटर में मार्क मैंने कर लिया है। अब ये जो सेंटर में मार्क किया है ना वहाँ से ऊपर से नीचे की तरफ फोर इंच पे निशान लगा लें। तो ये देखिए चार इंच नीचे ये मैं निशान लगा रही हूँ। अब ये जो पॉकेट है उसको लेना है और उसमें भी देखिए सेंटर में इस तरह से मार्क कर लेना है। अब ये जो दोनों निशान हमने लगाया है दोनों को मिलाते हुए पॉकेट को देखिए इस तरह से रखते हुए और फिर नीचे की तरफ एक बार इस तरह से मोड़ते हुए और पूरा चारों साइड से इसको हमें सिल लेना है। अब ये देखिए नीचे की तरफ थोड़ा सा एक बार इसको मोड़ लेंगे। अब ये देखिए सामने वाला पॉकेट लग गया है। अब इसी तरह से हम बैग में अंदर की तरफ दूसरे साइड पॉकेट लगाएंगे। तो उसके लिए मैं ये प्लेन कपड़ा ले रही हूँ, सिंपल सा कपड़ा है। इसकी जो लंबाई है वो है टेन इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो है सेवन इंच। अब इसमें भी जिप को लगा लें, जैसे कि हमने ये सामने वाले पॉकेट में जिप लगाया था वैसे ही इसमें भी लगाना है। तो ये देखिए जिप को लगा के फिर इसको हम देखिए बैग में अंदर दूसरी साइड में लगाएंगे। तो इसमें भी देखिए सेंटर में ऊपर मार्क कर लें। अब ऊपर से नीचे की तरफ फोर इंच पे, फोर इंच पे मार्क करके पॉकेट में भी सेंटर में मार्क कर लें। अब बिल्कुल जैसे कि हमने सामने वाला पॉकेट सिला था वैसे ही इसको भी सिलना है, दोनों इस तरह से निशान को मिलाते हुए। और फिर इसको हमें चारों साइड से सिल लेना है, लेकिन इसको हम जो तीन साइड है ना तीनों साइड से इस तरह से फोल्ड करके तब सिलेंगे। तो इस तरह से फोल्ड करते हुए तीनों साइड से फिर इसको सिल लेना है। तो ये देखिए ये अंदर वाला पॉकेट भी मैंने ये सिल लिया है। तो दोनों पॉकेट लग गया है। पॉकेट के बाद अब इसमें हम बेल्ट लगाएंगे। तो मैं रेडीमेड बेल्ट यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो सेम इसी कपड़ा का भी बेल्ट बना सकते हैं। जो ये बेल्ट है, एक बेल्ट की लंबाई है 46 इंच, तो 46 इंच लंबा दो पीस बेल्ट हमें लेना है। अब इसे देखिए हम पॉकेट के ऊपर रखते हुए, जो पॉकेट का किनारा है उसके ऊपर इस तरह से रखते हुए और फिर इसे हम सिल लेंगे। जहाँ तक ये पॉकेट है ना वहीं तक इसको सिलना है। इस तरह से रखेंगे, यहाँ तक इसको हम सिल लेंगे। तो ये देखिए पॉकेट के ऊपर जहाँ से पॉकेट लगा है वहाँ से सिलाई करते हो। अब यहाँ से हम इसको मोड़ लेंगे। ऊपर की तरफ कम से कम दो तीन सिलाई कर लें ताकि ये खुले ना, मजबूत रहे। अब दूसरी साइड भी बेल्ट को सिल लेते हैं। तो ये एक साइड बेल्ट लग गया है। अब बिल्कुल जैसे कि हमने सामने वाला बेल्ट लगाया था उसी के बराबर इसको भी हमें लगाना है और जहाँ तक पॉकेट है वहीं तक सिलेंगे। उसके बाद इसको घुमाते हुए फिर दूसरी साइड सिल लेना है। तो अब ये देखिए ये बेल्ट पूरा लग गया है। अब ये जो बेल्ट है और ये जो पॉकेट है इसके ऊपर नीचे की तरफ इस तरह का ये लेस मेरे पास रखा हुआ है, इसको मैं लगा लूँगी। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपको लेस वगैरह पसंद है तो लगाएं, नहीं तो कोई बात नहीं। तो किनारा मोड़ते हुए इसका और पूरा ये लेस को सिल लेना है दोनों साइड से। अब दूसरी साइड भी हम लेस को सिल लेते हैं। अभी देखिए इसमें लेस भी लग गया है, बेल्ट भी लग गया है और पॉकेट भी लग गया है। अब हम बस इसका साइड वाला और ये ऊपर वाला भाग तैयार करेंगे। तो ऊपर वाला ये जो पीस है ये मैंने क्विल्ट करके रखा है, अस्तर फोम लगा के इसको भी सिला हुआ है। इसकी जो लंबाई है वो है 18 इंच, 18 इंच ये लंबा है और इसकी जो चौड़ाई है वो है 4 इंच। तो ये फोर बाई एटीन का ये हमें ऊपर वाला पीस लेना है।
अब इसे हमें क्या करना है, बीच से इस तरह से फोल्ड करते हुए और दो बराबर भाग में इसको हम कट करेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल बीच से मैं इसको कट कर रही हूँ। यहाँ पर हम जिप को लगाएंगे। तो ये देखिए कपड़े को सीधा और जिप को उल्टा रखते हुए पहले हमें इसको सिल लेना है।
अब जो दूसरा पीस हमने कट किया था उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाते हुए सिलना है। अब इसको पलट के इस पर हम प्रेस स्टिच करेंगे दोनों तरफ। अब ये जिप लग गया है। अब इसमें हमें रनर को लगाना है, तो इसमें दो रनर ऊपर की तरफ में लगा रही हूँ। तो देखिए एक रनर इस साइड से, फिर दूसरा दूसरे साइड से लगाना है रनर को। तो ये रनर भी इसमें लग गया है। अब इसे हमें बैग में अटैच करना है। तो देखिए ऊपर की तरफ पहले हम एक साइड देखिए इस तरह से रखते हुए मिलाते हुए बराबर रखते हुए और इसको सिल लेंगे। फिर दूसरी साइड का भी इसी तरह से हमें इसको मिलाते हुए दोनों को बराबर बिल्कुल और फिर सिल लेना है। तो इसको हम पहले सिल लेते हैं। इस तरह से हमें इसको सिल लेना है। तो ये देखिए ये ऊपर का भाग जुड़ गया है। अब हमें दोनों साइड वाला जो भाग है उसको जोड़ना है। उसके लिए बीच में देखिए इस तरह से पहले आप मार्क कर लें। तो एकदम सेंटर में ये देखिए निशान मैंने लगा लिया है। अब ये जो सेंटर में निशान लगा है उसको और ये जो जिप जहाँ पर लगा हुआ है इस दोनों को मिलाते हुए फिर ये देखिए बराबर जहाँ पर जोड़ है वहाँ दोनों साइड निशान इस तरह से लगा लें। जहाँ पर ये देखिए ये जो ऊपर का भाग हमने ज्वाइंट किया है नीचे भी उसी के बराबर आपको निशान लगा लेना है। दोनों तरफ निशान लगा लें। अब ये जो निशान हमने लगाया है ऊपर की तरफ, यहाँ से इस तरह से इसका मेज़रमेंट ले लेंगे। तो ये आ रहा है फिफ्टीन इंच। तो फिफ्टीन इंच लंबा और देखिए ये चौड़ाई इसकी फोर इंच थी, तो फोर इंच चौड़ा हमें कपड़ा तैयार करना है। तो ये देखिए फोर इंच इसकी चौड़ाई है, इसकी जो लंबाई है वो फिफ्टीन इंच हमें रखनी है, लेकिन थोड़ा सा कपड़ा मेरे पास कम था तो मैं फोर्टीन एंड हाफ इंच ये पीस ले, ले रही हूँ। अब इसको हमें साइड में लगाना है। देखिए इसमें भी हम ये जो साइड वाला जो भाग है इसमें इस तरह से सेंटर में निशान लगा लें। उसके बाद जो ये बैग में जो सेंटर में हमने मार्क किया है दोनों को मिलाते हुए इस तरह से बिल्कुल बराबर रखते हुए चारों साइड से हमें इसे सिल लेना है। तो चारों साइड से इसको हम सिल लेते हैं बराबर करके।
तो ये जैसे ये वाला साइड हमने जोड़ा है वैसे ही जो दूसरा वाला साइड है उसको भी जोड़ लेना है। चारों साइड से इसको भी हम चारों तरफ से सिल लेंगे। तो ये पूरा बैग सिल गया है। अब इसमें हम जहाँ पर सिलाई है वहाँ पर पाइपिंग करेंगे। तो उसके लिए ये दो इंच चौड़ा ये लंबा ये इस तरह का पट्टी मैंने काट लिया है और इसको जहाँ जहाँ सिलाई है वहाँ पर पहले एक साइड इस तरह से हमें सिल लेना है। तो ये देखिए एक साइड पूरा मैंने इसको सिल लिया है। अब इसको हमें क्या करना है कि दूसरी साइड इस तरह से पलटते हुए डबल फोल्ड करते हुए और पूरा इसको सिल लेना है। तो ये देखिए ये पाइपिंग हो गई है, बैग एकदम तैयार हो गया है पूरी फिनिशिंग के साथ। अब इस बैग को सीधा करके देख लेते हैं, कोना वगैरह अच्छे से निकाल लेंगे। बहुत ही प्यारा और बहुत ही सुंदर सा ये शॉपिंग बैग बन के तैयार हुआ है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो और मेरा ये बैग पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.